प्रिये विद्यार्थियों सुप्रभात आज मैं बर्ग सस्टम कुछ धातु रूप का पुन्द्राविर्थी कराऊंगा धातु रूप जो आपके लिए आगामी परिक्षा है तू महत्वपूर्ण होंगे सबसे पहले पठ धातु पठ पढ़ना टूरीड लटलकार बर्तमानकाल सभी पूरुषोर सभी बचनों में पठ धातु का रूप इस प्रकार होगा प्रथम पूरुषा एक बचनम पठती द्वी बचनम पठता बहु बचनम पठंती मध्यम पूरुषा एक बचनम पठसी द्वी बचनम पठता बहु बचनम पठत। उत्तम पूरुषा एक बचनम पठामी द्वी बचनम पठाव बहु बचनम पठाम लटलकार बर्तमानकाल में पठधातु का रूप इस प्रकार हुआ पठती पठता पठंती पठसी पठता पठद पठामी पठाव पठामा लगलकार जिसको हम लोग अतीत काल या भूत काल कहते हैं अंग्रियजी में पास्टेंस काल आता है पठधातु का रूप लगलकार के सभी पूरुस और बचनों में इस प्रकार है प्रथम पूरुस अपठत एक बचन दी बचनम अपठताम बहु बचनम अपठन उत्यम पूरुस एक बचनम अपठा दी बचनम अपठताम बहु बचनम अपठत उत्यम पूरुस एक बचनम अपठाम दी बचनम अपठाव बहु बचनम अपठाम लंग लकार में पठधातू का रूप इस प्रकार हुआ अपठत अपठताम अपठन अपठा अपठतम अपठत अपठत अपठम अपठाव अपठाम लिट लकार भविस्यत कार अंग्रेजी में इसको हम लोग फीचर टेंज कहते हैं लिट लकार में पठधातू का रूप शभी पूरुशों और बचनों में इस प्रकार होगा परथम पूरुशा एक बचनम पठिस्यती द्वी बचनम पठिस्यत बहु बचनम पठिस्यंती मध्यम पूरुशा एक बचनम पठिस्यसी द्वी बचनम पठिस्यत बहु बचनम पठिस्यत उत्तम पूरुशा एक बचनम पठिस्यामी द्वी बचनम पठिस्याव बहु बचनम पठिस्याम लिर्टलकार में पठधातू का रूप इस प्रकार हुआ पठिस्यती पठिस्यत पठिस्यंती पठिस्यसी पठिस्यत पठिस्यत पठिस्यामी पठिस्याव पठिस्याम लोट लकार अनुक्या काल जिसमें आदेश देना या आदेश लेना पटधातु का रूप शभी पूरुसों और बचनों में इस प्रकार हुगा प्रथम पूरुस एक बचनम पठतु द्वी बचनम पठताम बहु बचनम पठांतु लोट लकार में पठधातु का रूप इस प्रकार हुगा पठतू, पठताम, पठन्तू, पठ, पठतम, पठत, पठानी, पठाव, पठाम। पठतिक का सब्द रूप इसी प्रकार हियाद करेंगे। अगला गम, गच, जाना, टूगो, गम, गच, धातू का रूप, लट लकार, बरतमान काल में इस प्रकार होगा। प्रथम पुरुसा, एक बचनम, गच्छती, दी बचनम, गच्छता, बहु बचनम, गच्छंती। मध्यम पुरुसा, एक बचनम, गच्छसी, दी बचनम, गच्छता, बहु बचनम, गच्छत। उत्तम पुरुसा, एक बचनम, गच्छामी, दी बचनम, गच्छाव, बहु बचनम, गच्छाम। लंगलकार, अतीत काल, या भूत काल में, गम गच्छधातु का रूप इस प्रकार होगा। पर्थम पुरुसा, एक बचनम, गच्छत। दी बचनम, गच्छताम, बहु बचनम, गच्छन। मद्यम पुरुसा, एक बचनम, गच्छाव, दी बचनम, गच्छताम, बहु बचनम, गच्छत। उत्तम पुरुसा, एक बचनम, गच्छाम, दी बचनम, गच्छाव, बहु बचनम, गच्छाम। लिटलकार में, गम गच्छधातु का रूप इस प्रकार होगा। प्रथम पुरुषा गमिस्यती, एक बचनम, द्वी बचनम, गमिस्यता, बहु बचनम, गमिस्यंती, मध्यम पुरुषा, एक बचनम, गमिस्यसी, द्वी बचनम, गमिस्यता, बहु बचनम, गमिस्यत, उत्वम पुरुषा, एक बचनम, गमिस्यामी, द्वी बचनम, गमिस्य लोटलकार में गम गच्धातु कारू इस प्रकार होगा। उत्तम बुरुसा एक वचनम गच्धानी, दी वचनम गच्धाव, बहुवचनम गच्धामा। हम पटधातु और गम गच्धातु कारू इस प्रकार अस्मरन करेंगे ताकि आगामी परिक्षा के लिए हम इसे अच्छी तरह याद करके लिख सके। इती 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 इती